Kanya Sankranti 2024 date सितंबर के महीने में कब मनाई जाएगी कन्या संक्रांति? यहाँ जाने सही तिथि, शुभ मुहूर्त और महत्व। Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उस प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। Kanya Sankranti 2024 date सितंबर के महीने में कब मनाई जाएगी कन्या संक्रांति? जाने सही तिथि, शुभ मुहूर्त और महत्व। Kanya Sankranti 2024 date सनातन धर्म में संक्रांति तिथि का बहुत ही महत्व है। ये तिथि हर महीने आती है। संक्रांति तिथि के दिन ही सूर्य अपनी राशि बदलते हैं। ऐसे में आइए जानते हैं सितंबर के महीने में कन्या संक्रांति कब है, इसके महत्व के बारे में। Kanya Sankranti 2024 date सूर्य देवता हर महीने अपनी राशि परिवर्तन करते हैं। सूर्य की राशि परिवर्तन तिथि संक्रांति तिथि कहलाती है। संक्रांति तिथि का शास्त्रों में बहुत महत्व है। ये तिथि गंगा स्नान, दान और सूर्य देव की उपासना के लिए सबसे उत्तम मानी जाती है। सूर्य जब कन्या राशि में प्रवेश करते हैं तो उसको कन्या संक्रांति के नाम से जाना जाता है। कन्या संक्रांति का पर्व भारत के पूर्वी राज्यों में बहुत उत्साह के साथ मनाया जाता है। संक्रांति की तिथि पर सूर्य देव की पूजा करने से और जप तप करने से साधक की मनोवांछित फल की प्राप्ति होती है। ऐसे में आइए जानते हैं सितंबर के महीने में कन्या संक्रांति कब मनाई जाएगी। Sankranti 2024 date Kanya Sankranti कब है? भाद्रपद महीने की संक्रांति की तिथि शुरुआत 15 सितंबर की रात आठ बजकर दो मिनट पर शुरू होगी। इसी समय में सूर्य देव कन्या राशि में प्रवेश करेंगे। इस तिथि का समापन 16 सितंबर को रात आठ बजकर इक्यावन मिनट पर होगा। इस साल कन्या संक्रांति का पर्व 16 सितंबर 2024 को मनाया जाएगा। Kanya Sankranti 2024 शुभ मुहूर्त। इस साल कन्या संक्रांति 16 सितंबर 2024 को मनाया जाएगा। इस दिन पुण्य काल बारह बजकर सोलह मिनट से लेकर शाम छः बजकर पच्चीस मिनट तक रहने वाला है। इस समय में गंगा स्नान कर सकते हैं। इस दिन महापुण्य काल शाम चार बजकर बाईस मिनट से छः बजकर पच्चीस मिनट तक रहने वाला है। इस मुहूर्त में दान कर सकते हैं। Kanya Sankranti 2024 पूजा विधि। कन्या संक्रांति के दिन सुबह स्नान करें और सूर्य देवता को जल अर्पित करें। फिर साफ चौकी पर लाल कलश की स्थापना करें और सूर्य देवता की प्रतिमा स्थापित करें। उसके बाद सूर्य देवता को अक्षत, रोली, मौली, चंदन अर्पित करें। पूजा के समय में सूर्य देवता के मंत्र का जाप करें और आरती करें। अंत में आरती के बाद मिठाई का भोग लगाएं। कन्या संक्रांति महत्व। कन्या संक्रांति की तिथि का शास्त्रों में बहुत खास महत्व है। इस त्यौहार के दिन सूर्य देवता की पूजा का विधान है। इस दिन सूर्य देवता की पूजा करने से साधक को सकारात्मक ऊर्जा मिलती है। इसी दिन से पितृपक्ष की शुरुआत हो रही है। इस दिन पितरों की पूजा करने से पितरों का आशीर्वाद प्राप्त होता है। कन्या संक्रांति संक्रांति के दिन दान करने से साधक को फल की प्राप्ति होती है। कैसा लगा आप सभी को हमारा ये कन्या संक्रांति व्रत वीडियो? प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching, keep support.